नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Filmy Bauchhar में। मैं हूं आपके साथ सुप्रिया सिन्हा। एक गर्लफ्रेंड अपने ही बॉयफ्रेंड के लिए गांजा खरीद कर लाती थी। ये बात सुनकर आपको बहुत हैरानी हो रही होगी, लेकिन ये कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं है। ये कहानी है दिवंगत actor सुशांत सिंह राजपूत और रिया चक्रवर्ती की। एनसीबी के मुताबिक रिया चक्रवर्ती अपने ही बॉयफ्रेंड के लिए यानी कि सुशांत सिंह राजपूत के लिए गांजा खरीद कर लाती थी। इतना ही नहीं, वो उसके पैसे भी खुद ही भरती थी। सोचिए ये कितनी घिनौनी बात है कि एक लड़की अपने बॉयफ्रेंड के लिए गांजा खरीद कर लाए। चलिए हम आपको बताते हैं इसके पीछे की पूरी कहानी।
नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, जो 2020 में अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत से जुड़े एक ड्रग मामले की जांच कर रहा है, उसका कहना है कि रिया चक्रवर्ती सुशांत के लिए अक्सर गांजा खरीदती थी। एनसीबी के ड्राफ्ट आरोपों के अनुसार रिया ने कथित तौर पर गांजा खरीदा और उसके पैसे खुद देती थी। यह गांजा वह दिवंगत actor सुशांत के लिए लाती थी। बता दें, रिया को ड्रग मामले में पहले गिरफ्तार किया गया था और बाद में जमानत पर जेल से रिहा भी कर दिया गया। 14 जून 2020 को सुशांत के मौत के वक्त रिया चक्रवर्ती राजपूत के साथ वो रिश्ते में थे। ऐसे में सबसे पहले पूछताछ उन्हीं से की गई थी। ईडी ने 31 जुलाई 2020 को दिवंगत अभिनेता की मौत के मामले में प्रवर्तन मामला सूचना रिपोर्ट दर्ज की थी। पिछले साल 28 जुलाई को बिहार में रिया चक्रवर्ती के खिलाफ राजपूत के पिता के के सिंह द्वारा एफआईआर दर्ज भी की गई थी।
ऐसे ही इंटरेस्टिंग खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल Filmy Bauchhar को जरूर सब्सक्राइब कर लें और हमें अपना Feedback दें। अपने दोस्तों के साथ हमारा वीडियो शेयर करें। नमस्कार।